सिवान जिला के मैरवा में बाइक चोरों ने चोरी करने का ट्रेंड बदल दिया है। इसी कड़ी में मैरवा में ऑटो चालक बनकर बाइक चोरी की घटना को अंजाम देने का मामला प्रकाश में आया है। सेवतापुर के सुनील यादव ने शुक्रवार की रात गांव से ही ऑटो चलाते हुए एक बाइक चोर को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया है। पुलिस ने चोर का ऑटो भी जब्त कर लिया है। गिरफ्तार चोर बिलासपुर गांव के सुमित कुशवाहा बताया जा रहा है। वहीं बाइक चोरी की घटना की वारदात एक निजी अस्पताल के कैमरे में कैद है। तो चोरी की बाइक के नंबर प्लेट बदलते हुए फोटो लिया गया है। पीड़ित ने वीडियो और फोटो के साथ थाना में आवेदन भी दिया है। पीड़ित सुनील यादव ने बताया कि मेरा दो बाइक और चार स्मार्टफोन की चोरी हुई है, जिसमें एक बाइक 29 फरवरी को इमलौली में शादी समारोह से और दूसरा बाइक नगर के प्राणगढ़ी के एक निजी अस्पताल से 29 जून को चोरी हुई थी। इस मामले में अज्ञात के खिलाफ स्थानीय थाना में मुकदमा दर्ज कराया गया था। कुछ महीनों बाद मेरा बाइक का नंबर प्लेट बदलते हुए चोर का फोटो मिलने के बाद उसकी तलाश करना शुरू कर दिए। शुक्रवार की रात मैरवा स्टेशन से ऑटो से सवारी लेकर सेवतापुर जा रहे बाइक चोर को पीड़ित ने मैरवा धाम पर देखकर पीछा करते हुए सेवतापुर पहुंचा, जहां ऑटो रुकते ही चालक को पकड़ लिया। पूछताछ के बाद उसने पुलिस के हवाले कर दिया। पीड़ित ने पुलिस प्रशासन से गिरफ्तार चोर के खिलाफ कड़ी से कड़ी कानूनी कार्रवाई करते हुए चोरी हुई बाइक तथा मोबाइल फोन की बरामदगी करने का गुहार लगाया है। इस संबंध में प्रभारी थाना अध्यक्ष भरत शाह ने बताया कि गिरफ्तार चोर से पूछताछ की जा रही है।